Hello guys, welcome back to another video. तो गाइज इस वीडियो में हम लोग एक डिजिटल फाइनेंसिंग से जुड़ी हुई कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर कंपनी की फंडामेंटल्स के बारे में डिस्कस करें तो लास्ट फिफ्टी टू वीक की कंपनी की जो मैक्सिमम रिटर्न है वो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास के निकल के आ रही है। बुक वैल्यू से अभी आप लोगों को सस्ते में मिल रही है ये कंपनी और इस कंपनी में एफ I Is का जो होल्डिंग है वो अराउंड सत्ताईस परसेंट के आसपास है। डी I Is ने दिसंबर की क्वार्टर में अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है और हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है इस कंपनी में वो अराउंड ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट कवर करेंगे। So the first point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाई करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है फॉर स्विंग ट्रेडिंग। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, dhani services लिमिटेड। कंपनी क्या करती है वो भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। ये जो dhani ऐप है ना पर्सनल फाइनेंस का, वो इसी कंपनी का ऐप रहने वाले है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगर कंपनी के बारे में आप लोगों को कोई भी चीज़ डिटेल में जाननी हो तो कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। कंपनी बहुत B S E and N S E में लिस्टेड है। Forty seven hundred thirty six crore के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है। स्टॉक की पी यहाँ पे मेंशन नहीं है। थ्री पॉइंट फोर परसेंट के आसपास है R O C E and company की लास्ट सिक्स मंथ्स की return and return on equity दोनों ही नेगेटिव में है। लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ ग्यारह परसेंट के आसपास है और अभी कंपनी आप लोग को बुक वैल्यू से सस्ते में मिल रही है। और यहाँ पे अगर लास्ट फिफ्टी टू वीक की मैक्सिमम रिटर्न देखा जाए तो वो three fifty six point seven one percent के आसपास निकल के आ रही है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है एंड फेस वैल्यू दो की है। अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कंपनी ने डेट रिड्यूस किया है एंड अभी कंपनी आप लोगों को बुक वैल्यू से सस्ते में मिल रही है। और अगर कॉन्स में डिस्कस करें तो company has low interest coverage ratio, promoters की होल्डिंग तीस परसेंट के आसपास है जो कि काफ़ी कम है। अगर लास्ट तीन साल की रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए तो वो दो परसेंट से भी कम है, जो कि तीन साल की कंपैरिजन में तो क्या एक साल की कंपैरिजन में भी काफ़ी कम है। Company's cost of borrowing seems high and last तीन साल में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो अप्रॉक्सीमेटली सात परसेंट के आसपास डिक्रीज हुई है। अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो सितंबर की कंपैरिजन में दिसंबर की क्वार्टर में कंपनी ने काफ़ी सही सेल्स दिखाई है। और यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट देखा जाए तो कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी रहने वाली है एज ऑफ now. ऐसा नहीं है कि कंपनी पहले से ही लॉस मेकिंग है, कंपनी पहले प्रॉफिट देती थी, लेकिन एज ऑफ now company अभी लॉस मेकिंग बन चुकी है। और अगर करंट टी टी एम में डिस्कस करें तो अगेन करंट टी टी एम में भी कंपनी लॉस ही दे रही है और ऑलमोस्ट आठ सौ करोड़ के आसपास की लॉस दे रही है। तो by the end of twenty twenty two की फाइनेंशियल ईयर आप लोग हज़ार करोड़ के आसपास की लॉस एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम this company. और यहाँ पे अगर बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस देख सकते हो कंपनी ने डेट रिड्यूस करने के साथ साथ रिजर्व भी रिड्यूस करे, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। वहाँ पे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो एफ I Is ने अपनी होल्डिंग कम किया है इस कंपनी में दिसंबर की क्वार्टर में और डी I Is ने zero point zero one percent buy किया है।
और यहाँ पे अगर देखा जाए प्रोमोटर्स में कौन कौन है तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो प्रोमोटर्स में किस किस का पैसा लगा हुआ है। एफ I Is भी चेक कर सकते हो। एंड यहाँ पे अगर डी I Is के बारे में डिस्कस करें तो one point four one percent पैसा किस किस का लगा हुआ है कंपनी में वो यहाँ पे मेंशन नहीं है। पब्लिक में डिस्कस करें तो काफ़ी सारे बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो approximately twenty three point one two percent के आसपास निकल के आ रही है। तो गाइस अभी कंक्लूजन पे आता है कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. पहले शॉर्ट टर्म के बारे में डिस्कस कर देता तो गाइस शॉर्ट टर्म के लिए मैं ये कंपनी बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करने वाला हूँ। और क्यों नहीं करने वाला हूँ उसके पीछे का रीज़न यहाँ पे है, देखो आप लोगों के सामने है, minus sixty percent return in last six months. तो अगर आप लोगों ने छः महीने पहले दस हज़ार रुपया लगाया होता है इस कंपनी में तो अभी वो चार हज़ार ही बचे रहता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म के लिए भी मैं ये कंपनी रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि कंपनी की जो रिटर्न रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी नेगेटिव में है एंड कंपनी बेसिकली अभी एक लॉस मेकिंग कंपनी बन चुकी है। अगर आप लोगों का भरोसा है कंपनी के ऊपर कि कंपनी फ्यूचर में प्रॉफिटेबल फिर से बन सकती है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कंपनी शुरू से ही लॉस मेकिंग है, कंपनी पहले प्रॉफिटेबल थी अभी लॉस मेकिंग बन चुकी है। तो अगर ये भरोसा है कंपनी के ऊपर कि कंपनी फिर से फ्यूचर में प्रॉफिटेबल बन सकती है, then you can definitely go for it. Otherwise as of now fundamentals को देख के मैं आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करने वाला हूँ for long term investment purpose. ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि फ्राइडे के दिन कंपनी में क्या हुआ था। तो गाइस यहाँ पे हम लोग एन एस ई के वेबसाइट पे आ चुके हैं। अगर फ्राइडे के बारे में डिस्कस करें तो fifty four lakh twenty three thousand four thirty eight quantity में ट्रेड लिया गया था, जिसका value forty one hundred eighty eight lakh rupees के आसपास निकल के आ रही है। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में डिस्कस करें तो thirty six thousand two ninety seven selling order pending है सेवेंटी एट पॉइंट एट के प्राइस पॉइंट पे। और अगर डिलीवरी परसेंटेज के बारे में डिस्कस करें तो वो forty two point three percent के आसपास निकल के आ रही है। मतलब इंट्राडे ट्रेड ज़्यादा लिया जा रहा है कंपेयर टू डिलीवरी ट्रेड। यहाँ से आप लोगों को साफ पता चल रहा है। मतलब लोग अभी एज सच देखो इंटरेस्टेड तो है बाई करने में, लेकिन उतना भी ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है कि इसमें पोजीशन बना कि इसमें पोजीशन बनाए। बाई कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जिन लोग के बड़े गोल है वो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी कम मात्रा में यहाँ पे पोजीशन बनाया जा रहा है इस कंपनी में अभी के लिए। तो वॉल्यूम की स्ट्रेंथ जो है वो साफ साफ यहाँ पे वीक दिख रहा है हम लोगों को। तो गाइज ये तो हो गया वॉल्यूम एनालिसिस। अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे तीसरे पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि क्या इसकी स्विंग ट्रेडिंग के लेवल्स है एंड कहाँ पे आप लोग बाई करके चल सकते हो और क्या आप लोग की टारगेट रहने वाली है। और उसके साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ये जो एवरेज वॉल्यूम कंपनी में निकल के आई है, क्या ये कंपनी की एवरेज वॉल्यूम है, ये जो overall volume sorry overall volume निकल के आई है, क्या ये कंपनी की एवरेज वॉल्यूम है, एवरेज से ज़्यादा है या एवरेज से कम। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं एन एस ई के डेली चार्ट की तरफ। तो गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एन एस ई के डेली चार्ट पे। अगर फ्राइडे के बारे में डिस्कस करें तो फ्राइडे के दिन company three point four one percent up थी एंड यहाँ पे अगर वॉल्यूम देखा जाए तो एवरेज से काफ़ी कम वॉल्यूम निकल के आई है मार्केट में फ्राइडे के दिन, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और वॉल्यूम की जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी हद तक वीक ही है, और वो क्यों वीक है वो आप लोग साफ साफ टेक्निकल्स में देख ही सकते हो। कोई बंदा यहाँ पे बाय करने का भरोसा बाय करने के लिए भरोसा नहीं करेगी इस कंपनी के ऊपर। क्यों नहीं करेगी, देखो गाइस कंपनी नीचे तो गई है, जब मार्केट ओवरऑल फॉल कर रही थी तब कंपनी नीचे तो गई है, लेकिन मार्केट जब रिकवर कर रही है तब ये कंपनी जो ऑलमोस्ट अस्सी के लेवल की जो रेजिस्टेंस है इसके ऊपर क्रॉस नहीं कर पा रही है और यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करके नीचे गिर रही है। फिर से इस कंपनी में बाइंग होगा, लेकिन कहाँ पे होगा? जब ये कंपनी जो आप लोग को अस्सी के लेवल दिख रहा है इसके ऊपर क्लोजिंग करेगी तब बाइंग होगा फिर से, और बहुत ही सही रिटर्न देके चली जाएगी स्विंग ट्रेडर्स को, तब लोग पोजीशन बनाएंगे इस कंपनी में। लेकिन जब तक ना ये कंपनी अस्सी के ऊपर क्लोजिंग करती है तब तक कोई भी यहाँ पे पोजीशन नहीं बनाएगा। नॉर्मली देखो नहीं बनाएगा, लेकिन अगर कोई बंदा प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के चक्कर में यहाँ पे पोजीशन बना रहा है तो बेवकूफ़ी तो नहीं बोल सकता, लेकिन बेकार में फालतू रिस्क ले रहा है वो, क्योंकि ये पता देखो कंपनी लॉस में है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी नहीं है, कंपनी के पास बहुत ही ज़्यादा डेट है और उसके साथ साथ बड़े प्लेयर जो है वो धीरे धीरे क्विट कर रहे हैं कंपनी से। तो ये सब देख के मुझे नहीं लगता कि कम ये कोई अक्लमंद का काम होगा। तो आप लोगों को भी सेम करना है, जब ये कंपनी अस्सी के ऊपर क्लोजिंग करेगी तो आप लोगों को बाई करना है after confirmation for the target of ninety five point five, एक सौ आठ, एक सौ छब्बीस, एक सौ इक्यावन, वन फिफ्टी वन के टारगेट के लिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और आगे की टारगेट भी मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, thanks for watching. और गाइस अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डी एम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.